नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल। तो आज का ये session फिर से एक बार उसी बात को प्रिडोमिनेंटली बताने के लिए है कि all reactions are acid base. आइए दोस्तों समझते हैं बहुत जल्दी से आज का session, उसके क्वेश्चन और उन क्वेश्चनों में छुपी हुई एक बहुत ही कॉमन सी बात। अपने दिमाग में इस बात को बैठा लो, आनंद आ जाएगा। दोस्तों पहला सवाल है आज का, C H three C O O C two H five, C H three C O O C two H five ester है जी, और इसके साथ लग गया C two H five O के ऊपर माइनस। ये साफ इसकी शक्ल पे दिखता है कि माइनस है, इलेक्ट्रॉन रिच है, तो इसका मतलब ये खुद क्या है, ये एक बेस है। बच्चों अगर ये एक बेस है तो इसको क्या चाहिए भैया, एसिडिक एच। क्या चाहिए इसको, acidic H. All reactions are acid base. हम तो इसी फिलॉसफी के ऊपर ही ऑर्गेनिक करते चले जा रहे हैं। अब मुझे एसिडिक एच कहां मिलेगा, वही एच जो एच छोड़, मतलब जहां से एच प्लस निकल जाए और फिर स्टेबिलिटी आ जाए। मेरे बच्चे बहुत ही स्पेशल तरीके से अगर देखें तो ये जो एस्टर हैं, इन भाई साहब के पास ये जो एच है, अगर ये एच निकल जाए तो यहां जो माइनस आएगा वो रेजोनेंस में होगा। किस में होगा बच्चों, रेजोनेंस में। तो इसका मतलब अगर ये अटैक करे इस वाले एच पे तो जो मुझे मिलेगा वो C H two minus C double bond O और ओ सी टू एच फाइव मिलेगा। मेरा तो ध्यान ही यहीं जाता है, कहां पर एसिडिक एच है उसको लेके भाग जाओ, उस पे माइनस लगा दो और उस माइनस को बड़े आसानी से आप अगले प्लस की तरफ ले जा सकते हैं। पूरे मोहल्ले में प्लस कहां दिख रहा है। अब ये मेरा न्यूक्लियोफिलिक पॉइंट हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक पॉइंट देखना होगा, यानी ये बेस हो गया। अब मुझे एसिड ढूंढना होगा। दूसरे मॉलिक्यूल पे जो सी डबल बॉन्ड ओ है, ये भाई साहब कुछ प्लस चार्ज लेके जरूर बैठे। अब मजेदार बात यह है कि ये जैसा हम जानते हैं होना ही यही था, देखना ही यही था, इस सवाल में और कुछ खास टेंशन नहीं थी। तो मुझे फिर क्या मिलता है, C H three C O minus O C two H five C H two C double bond O O C two H five. ठीक है दोस्तों, इसको जरा साफ से इस पेज पे बनाते हैं। ये सी एच थ्री है, फिर सी है, फिर ओ सी टू एच फाइव है।
बहुत ही साफ से बना दिया है। ये इस भाई साहब ने अटैक किया था, ये ये आ गए और ऊपर हो गया ओ माइनस। ओ माइनस तो विचलित मन से बैठता है और वो कहता है मैं तो वापस से बॉन्ड बनाऊंगा रे, जिसको जाना है वो जाए। अब C two H five O minus आसानी से अगर देखा जाए तो ये तो आके लगा ही है तो जाएगा नहीं, ये माइनस बर्दाश्त कहाँ करेगा, तो ये भाई साहब ही चले जाएंगे। तो ये आए और ये वापस गए, मुझे क्या मिला? अब देखिए ये बीटा पोजीशन पे कीटो हैं और ये एस्टर हैं, these are beta keto ester. अभी भी परेशानी रहेगी क्योंकि अभी भी बेस है और इसका रिएक्शन का मैकेनिज्म थोड़ा सा और आगे बियॉन्ड जाएगा, बट ठीक है आपके लिए यहाँ तक सफिशिएंट है। मेरे बच्चों यहाँ पर जो प्रोडक्ट होगा इसको मैंने लिया और आपको कमाल की बात बता दूं, इसी रिएक्शन को आईआईटी के वर्ल्ड में कहते हैं Claisen Condensation. इसका वेरिएशन भी होता है जिसके बारे में बात करेंगे, but this is Claisen condensation. दो एस्टर मिले और एस्टर ने मिलके बीटा कीटो एस्टर दिया। लेकिन बच्चों क्या ये लगभग लगभग वैसी रिएक्शन नहीं हुई जो हम बार बार कहते हैं एसिड बेस और वही एल्डोल वाला कॉन्सेप्ट, वही न्यूक्लियोफिलिक एडिशन वाला कॉन्सेप्ट? मुश्किल कुछ नहीं है, सिर्फ सोच को बदलना जरूरी है, विजुअलाइजेशन करना जरूरी है। हाँ वैसे ही भागते रहें कि जो लिखी हुई लाइन है उसी भी, उसी लकीर के फकीर बने रहना है तो बने रहो, और रिएक्शन को मुद्दे पे समझना है तो बताओ। बच्चों 700 पेज की किताब को पढ़ के 1200 पेज लिख देना ये समझदारी नहीं है आज के दुनिया में। समझदारी ये है कि 700 पेज की किताब पढ़ के 7 पेज में समराइज कर देना। If you can do this, आपको सब्जेक्ट आ गया। बाकी तो मन को बहलाने के कॉन्सेप्ट हैं। तो बेटा ये कितना प्यारा हुआ, ये क्वेश्चन भी हुआ और इसके साथ साथ एक नेम रिएक्शन भी हुई, Claisen Condensation. अगले पे आते हैं। अब कुछ ये देखिए, कॉन्सेप्ट मेरा वही है, रिएक्शन थोड़ी चेंज हो गई, क्वेश्चन मेरा चेंज हो गया, अलग तरीके से पूछा गया, रिएक्शन वही है। मुझे नहीं पता कुछ भी ना, मैं नहीं सोचता क्वेश्चंस में मैं क्या करूंगा, मैं खाली एक बात देखता हूं। यहां फिर से ई टी ओ माइनस है, ये फिर से बेस है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है, ये नेगेटिव चार्ज जो होता है उसकी वजह से न्यूक्लियोफिलिक नेचर आता है। एसिडिक एच चाहिए, ये एच तो एसिडिक नहीं है, तो क्या करें? कुछ नहीं, ये देखो ये एस्टर है ना, इसका एच निकाल दो, ये एच निकल जाएगा, यानी इससे अगर मैं देखूं तो मुझे फिर से C H two minus E T मिलेगा और ये इस पर अटैक करेगा, खत्म, कोई बड़ी बात नहीं। अब ये देखो क्या हो रहा है, O minus C H two C double bond O E T. आसान है बच्चों, कोई बड़ी बात। अब क्या हो सकता है भाई, यहां पर इसका जो H plus था वो भी आके लग सकता है और ये बन सकता है, लेकिन एक बड़ी मज़ेदार बात है और आईआईटी के बाशिंदों को ये ध्यान रखना चाहिए, ज़्यादा स्टेबिलिटी की तरफ मूव करना है। अगर ये निकल जाए और यहाँ डबल बॉन्ड आ जाए तो ये एक तरह से कॉन्जुगेशन हो गया, कॉन्जुगेटेड सिस्टम हो गया। तो मुझे स्टेबिलिटी जो मिलेगी वो इस वाले स्ट्रक्चर में ज़्यादा मिलेगी। यहाँ डबल बॉन्ड हो गया इसके साथ और ये ऐसे। क्लियर है बच्चों? अब ये सिनामेट हो गए हैं और इस रिएक्शन को नॉर्मली कह देते हैं क्लेजन रिएक्शन। यानी देखो अभी जो पहले पढ़ी है वो Claisen Condensation है, ये जो पढ़ रहे हो ये क्लेजन रिएक्शन कह देते हैं इसको। एक बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट वेरिएशन है। क्या है दोस्तों ये? एक बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट वेरिएशन है, उसको ध्यान रखना। वेरिएशन मतलब लगभग लगभग Claisen Condensation की तरह है, लेकिन वेरिएशन है और इसका नाम हम कह देंगे क्लेजन रिएक्शन। तो कंफ्यूज मत होना, जब क्लेजन रिएक्शन कही जाएगी तो ये होगा, और अगर आपसे कहा जाए कि भाई साहब कंडेंसेशन बताइए तो ये पुराने वाला था, दोनों एस्टर वाला था। This can be considered as Claisen condensation, but this is actually a variation of Claisen condensation and this is known as Claisen reaction. Is it clear guys? तो इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी थी, फिर से वही, फिर से वही, all reaction are acid base. लगाओ दिमाग, मैं बहुत सिंपल आपसे बात करता हूं। पता है बच्चों, बहुत बड़े बड़े पेजेस भर जाना, बड़े बड़े नोट्स लिखते चले जाना, उससे कोई भला नहीं होगा। जेई निकालना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग चेक करेगा आपकी, प्रॉब्लम सॉल्विंग इंप्रूव कर लो, अपनी बात खत्म है। और प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए प्रॉब्लम सॉल्व भी करनी पड़ेगी और एक नतीजे पे आना पड़ेगा। कुछ चीज़ें कंसाइज करनी होंगी ताकि उन्हीं के थ्रू अप्लाई कर सको। अगर एप्लीकेशन नहीं आई तो कुछ नहीं होगा। देखो मैं इसलिए अपने अपने इन इन सेशन में मैं खास तौर पे कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स पे ही बहुत एम्फेसिस कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा जोर लगा रहा हूँ ताकि आपको वो क्लियर हो जाए। वन शॉट वीडियो नहीं है ये ना, ट्रिक्स नहीं है ये ना, ये कॉन्सेप्ट है, ये वो दृष्टिकोण है, ये वो नज़रिया है जो आपको सवालों को देखने का एक नया अंदाज देगा। बच्चों फिर से आते हैं इस पर। अब ये क्या है? This is your benzaldehyde, this is your aldehyde, acetaldehyde. अब in this case OH minus आया है। सर ये तो हमें सिंपल एल्डोल की तरह लग रहा है, लेकिन ध्यान दो ये भाई नहीं कर सकते एल्डोल, ये तो कैनिजेरो के दीवाने हैं। क्यों? इन पे अल्फा एच ही नहीं है, बड़ा सिंपल है।
फिर वही कहानी होगी, फिर ये इसके एच को निकालेगा, फिर ये सी एच टू माइनस बनेगा, फिर ये इस पर अटैक करेगा, फिर बीटा हाइड्रोक्सी अल बन गया, फिर रेजोनेंस हो गया, मतलब कॉन्जुगेशन हो गया, कॉन्जुगेशन की वजह से यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, सिनामेल्डिहाइड बन गया, और इस रिएक्शन को क्या कह दिया। देखो कितना आसान एक फ्लो है, चीजें आपस में लिंक है, आप ना देखो तो उसका क्या कसूर है। ये क्लेजन श्मिट हो गया, देखिए हलवा बिल्कुल। बच्चों देखना शुरू करो चीजों को, ये क्लेजन स्मिथ है। तीनों रिएक्शन के कॉन्सेप्ट में क्या है, एल्डोल के भाई बंधु लग रहे हैं तो नाम अलग अलग हो गए हैं। ये ठीक वैसा ही है जैसे वुड्स हो गई, फिटिक हो गई, वुड्स फिटिक हो गई, फ्रैंकलैंड हो गई, उलमान हो गई, फिलॉसफी सेम है, अलग कहां से हो सकती है। खाने की तरीके अलग हो सकते हैं, डिशेस अलग हो सकती हैं, खाना तो खाना ही है ना, फिलॉसफी तो वही है ना कि कुछ चाहिए जिससे ये शरीर चलता रहे, तो फिलॉसफी तो वही है। All reactions are acid base, we have to go deep inside. ये सारा मैं आपको अपने सालों के एक्सपीरियंस से जो मैंने ऑर्गेनिक को देखा है उससे बता रहा हूँ। बच्चों आपको पढ़ाते पढ़ाते ना एक इंटरेस्ट समहाउ जैसा मैं पढ़ाना चाहता हूँ आपके इस मोहब्बत और प्यार को, कि नॉर्मली हम टेस्ट की तो तैयारी कर रहे हैं बट सब्जेक्ट के अंदर भी जो एक मज़ा है वो निकल के आए। अभी जैसे कल मैं आपके सामने आऊँगा, इक्विलिब्रियम को लेके आऊँगा, तो उसमें भी काफ़ी बातें मैं करूँगा एंड आपको बताऊँगा एनसीईआरटी के वो सवालात कैसे सॉल्व हो रहे हैं। बच्चों जो खास तौर पे बच्चे समझ रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और जो देख रहे हैं नियर अबाउट जो neet वाले बच्चे हैं, जो जेई वाले बच्चे हैं, ये सेगमेंट टोटली जेई वालों के लिए था और neet वाले बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा ये एक हेल्पफुल हो सकता है क्योंकि उनके बियॉन्ड जाता है। और मुझे कई बच्चे अब टेलीग्राम पे और मेरे व्हाट्सएप पे कह रहे हैं कि सर ये जेई के लिए आप थोड़ा सा टच कर रहे हो चीज़ों को, neet वाले सवाल आप क्यों नहीं ले रहे हो। बच्चों देखो सारी चीज़ एक साथ नहीं होंगी, उलझ जाऊंगा मैं भी क्योंकि I have I am doing a lot of different things. So मेरा आप लोगों से ये गुजारिश है कि मुझे अभी थोड़ा दस दिन का वक्त और लगेगा, अभी फ़िलहाल मैं इसी पे लगा रहा हूँ, लेकिन जैसे कल अब इक्विलिब्रियम है तो इक्विलिब्रियम में तो एनसीईआरटी की बात है, तो वो JEE Main हो, एडवांस हो, एडवांस में भी jee advanced के अंदर भी एनसीईआरटी इक्विलिब्रियम का बहुत अच्छा पूछा जाता है, तो वो तो neet वाले बच्चे भी पूरा देखेंगे। ये जैसे क्वेश्चन करा रहा हूँ ऑर्गेनिक के, ये भी neet के लिए भी बहुत अच्छा आपका कॉन्सेप्ट डेवलप होगा। बट आफ्टर फोर्टीन्थ जन मैं पर्टिकुलरली neet के लिए भी, क्योंकि मेरा टाइम थोड़ा निकल आएगा, देखो सबके साथ जस्टिफाई करना जरूरी है। अभी हम फेब वाले, अ, JEE Main के लिए सीरीज ले रहे हैं और मैंने आप सब बच्चों से कहा है कि इन क्वेश्चंस को आप नोट करते जाएं एक कॉपी के अंदर, JEE Main के अंदर आपको यही लास्ट में रिवाइज करना है, तो इसी से आपका भला हो जाएगा। और इसी चैनल पे बच्चों, अ, कुछ बच्चे मेरे से कह रहे थे इनऑर्गेनिक, मेरे इसी चैनल पर इनऑर्गेनिक के मेटलर्जी का और इनऑर्गेनिक का दो लंबे वीडियो हैं, डेढ़ दो घंटे के, वो वॉच कर लो। You can match काफ़ी सारी चीज़ें JEE Main जो अभी सितंबर में हुआ था उसमें से हैं ही, उसी में से आई थी और उससे पहले ही दिया था मैंने अपने स्टूडेंट्स को, जो एक लाइव क्लास दी थी उसकी रिकॉर्डिंग है वो। तो बच्चों उसमें कोई इशू नहीं है, वो आप देख सकते हो। neet के लिए हम फोर्टीन जैन से आएंगे, बिकॉज अभी थोड़ा फोर्टीन जैन तक मैं और एक प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हूँ। तो अभी जेई का चलने दो, सारी चीज़ एक साथ होने में ना मैं भी उलझ जाऊंगा, फिर कोई चीज़ मिस हो जाएगी। तो अभी कल से आप लोग देखेंगे neet के लिए भी जेई के लिए भी वो इक्विलिब्रियम पढ़ेंगे और चार पांच दिन कंप्लीट चैप्टर लगाऊंगा इक्विलिब्रियम का। Everything I will cover everything. First time YouTube पे आ, मैं आपको पूरा chapter full content on every aspect equilibrium का दूंगा। तो पाँच छः दिन लगेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ेदार है, तो ज़रूर देखिएगा। और मैं कोशिश करूंगा कि वो वीडियो देखो टाइमिंग का थोड़ा रहेगा, लेकिन डेली उसका चलेगा सीक्वेंस और सीक्वेंस में रहेगा। तो जैसे अब ये देखो यहाँ पर भी क्या हुआ, तीनों रिएक्शन को गौर से देखो तो neet वाले बच्चों को क्लियर है, फोर्टीन से देंगे उसको, बट हाँ वो बहुत मज़ेदार होगा, वो केमिस्ट्री अलग लेवल पे होगी neet की, क्योंकि वो as a doctor as a researcher मैं आपको समझाऊंगा तो अलग आपको फील आएगा। वेल, थोड़ा इंतज़ार करो उसके लिए, अभी जेई के साथ चलते रहो। तो देखो बच्चों यहाँ मैंने Claisen Condensation देखी। क्लेजन भाई की एक और रिएक्शन जो बच्चों को कंफ्यूज करती है, ये क्लेजन रिएक्शन है, वेरिएशन है बट है वो क्लेजन ही, कंडेंस यहाँ भी हुआ है। देन क्लेजन स्मिथ, देख रहे हैं आप, कोई बड़ी बात नहीं, सब में सेम कहानी, सब में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, सब में ऑल रिएक्शन एसिड बेस, और क्वेश्चन के तौर पे पूछा गया। अब आ गया ये भाई साहब धमाल, अब मेरी जरूरत नहीं है, आप खुद सोचो। एसिडिक एच ये फिर से क्या है, ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, ये फिर से इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है। दुनिया गिव एंड टेक पर है, एक इलेक्ट्रॉन रिच है, एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, बस तो करूं क्या, एसिडिक एच निकाल दूं। अब अगर एसिडिक एच निकाल दूं तो देखो बेटा ये ईटी है, ईटी है तो ये C H two C H three है, ये C H two C H three है, बट ये एसिडिक एच नहीं है, यही वाला एसिडिक एच है या ये वाला एसिडिक एच है, यही है। इस क्वेश्चन को वीडियो को पॉज करके खुद सॉल्व करो। और अब देखो, पॉज कर लिया था, देख लिया था, अब देखो यहीं पे माइनस आना है और ये माइनस इस पे अटैक कर जाना है, यही होना है, कोई बड़ी बात नहीं। यही एसिडिक एच है या ये एसिडिक एच है, या तो ये इस पे अटैक करेगा, ये इस पे अटैक, बात एक ही सिमेट्रिकल है। तो एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन की ये बन गई रिंग, देखो बेटा, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, ठीक है, चार कार्बन, पांच कार्बन, पांचवें कार्बन पर ये है, ये जुड़ा है जाके इससे, इस पे हो गया ओ माइनस, इसी पे था ओ ई टी, ये वापस आया, ठीक है, इसी वाले पे सी ओ ओ ई टी और इस वाले पे ये। तो अगर आप ध्यान से देखो, ये इस कार्बन से जुड़ा हुआ नहीं है, थोड़ा सा आपको लगना चाहिए जुड़ा हुआ इस कार्बन से थोड़ा दूर है ये, मतलब ये कार्बन है, इस कार्बन के साथ ये है। फिर देखो ये इसका अल्फा, ये बीटा, ये इसके लिए अल्फा, ये बीटा, बीटा कीटो एस्टर ही तो बना, जिसको मैंने पहले यहां पर बनाया आपको Claisen Condensation में, यहां पर बनाया बीटा कीटो एस्टर, यहां भी मुझे बीटा कीटो एस्टर ही मिल रहा है, लेकिन यहां पर ये इंट्रामोलिकुलर हो गया, एक ही मॉलिक्यूल में हो गया। अब बताओ ऑर्गेनिक में बड़े मजेदार बात है, इसको कह देते हैं डाइकमैन रिएक्शन। अरे भैया अलग क्या है, अलग क्या है, स्पेलिंग देख लेना, मेरे माइंड में यही चल रही है। तो ये डाइकमैन रिएक्शन हो गई, कितना बढ़िया हो गया। देखो सारे क्वेश्चन एक ही ढर्रे पे, <laughs> ये है ऑर्गेनिक, अलग अलग नेम रिएक्शन है। jee advanced कहता है जी डाइकमैन दे दूंगा, ये दे दूंगा, वो दे दूंगा। Why all the philosophy same, why you are so worried about, why you need to make different types of notes, why you have to fill so many papers? And the problem is like this, then we will talk about its applications कि हाँ भाई ये इस एप्लीकेशन में कैसे मूव करेगा। तो बच्चों नीड नॉट टू वरी, लेकिन चीज़ें बहुत आराम से हो रही हैं, फिलॉसफी एक ही है, याद है वही कहा था, बेचैनी जहां रिएक्शन वहां, ऑल रिएक्शन एसिड बेस। देखा, देखो बच्चों, चीज़ों को सिंक्रोनाइज करने के लिए मेहनत लगती है। मैं ये जो पूरी सीरीज सिंक्रोनाइज कर रहा हूँ इसमें मेहनत लगा रहा हूँ पूरी। और हर्ष, मैंने मैसेज पढ़ लिया था आपका। और आ, बेटा इस वीक में ट्यूसडे या वेडनेसडे में हम अपना सेशन फिर से, वही थोड़ा डेज होते हैं, थोड़ा मैं और इजीली बात कर पाता हूँ बच्चों से, तो उसमें हम रखेंगे डेफिनेटली। और ये देखो ये डाइकमैन रिएक्शन हो गई। देखो सारी क्वेश्चंस हैं जो मैंने छाटे हैं, बट सारी नेम रिएक्शन है। This is Claisen condensation, this is Claisen reaction, this is Claisen Smith reaction, this is Dieckmann. Now next one, ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, जेई में पूछा गया है ये भी। अब मैं कुछ नहीं बोलूंगा, मैं फिर वही बात कहूंगा, यहां पर फिर से माइनस, पॉज करो, देखो यहां प्लस, इसे फिर चाहिए एसिडिक एच, यहां से फिर निकालेगा एसिडिक एच, फिर इस पे माइनस आएगा, ये तो निकल गया ना C S C C O H बना के। अगर ऑल प्रोडक्ट कहेगा तो ये भी देख लेना, एन ए टी टाइप प्रॉब्लम आए तो भी ये चीज़ देख लेना। अब ये माइनस इस पे अटैक करेगा, ठीक है बच्चों।
बहुत ही प्यारा सा चीज बनता हुआ। यहाँ पर फिर से माइनस, ये वाला कार्बन यहाँ जुड़ा था। देखो बेटा, ये अगर हम ध्यान से सोचें तो ये एसिड एनहाइड्राइड हो रहा है, हाँ या ना। अब क्या होगा बच्चों, अगर मैं ध्यान से देखूं तो ये फिर से, और अगर मैं यहाँ पर हीट भी मैंने करा है तो डबल बॉन्ड तो आएगा ही आएगा, और हल्का सा H प्लस या पानी पड़ जाए यहाँ पर तो ये बहुत अच्छी सी बात है। मतलब OH हो गया, H हो गया, तो एक H लेके ये OH इधर, बहुत सिंपल करके देखो खुद, ये इधर, इस कार्बन पे C डबल बॉन्ड हो, इस पे OH, cinnamic acid, cinnamic acid, cinnamaldehyde, you must be aware of this name, नहीं है, एक बार एनसीईआरटी भी देख लो, कुछ नहीं है। अगर ये देखो ना, एलाइलिक एसिड है एरोमेटिक रिंग के साथ, एलाइलिक एल्डिहाइड है एरोमेटिक रिंग के साथ, ये जो चीज़ है इससे सिनेम आप कह रहे हो, तो दिस इज सिनेमिक एसिड। और ये क्या बना था बच्चों हमारे पास, सिनेमल्डिहाइड। क्लेजन स्मिथ में बन रहा है सिनेमल्डिहाइड। ये जो रिएक्शन है जिसमें हमने एसिड एनहाइड्राइड के साथ किया है, ये बड़ी फेमस रिएक्शन है, इसका नाम है पर्किन। तो ये वो सवाल थे जो नेम रिएक्शन के ऊपर जेई में पूछे गए थे। अब मुझे एक बात बताओ ईमानदारी से, कोई ऐसी चीज करी जो अलग थी? रिएक्शन चार ही टाइप की होती हैं, उन्हीं में से आया है, है ना। देखो बेटा, इतना तो अपने दिमाग को कंसाइज करना ही पड़ेगा। पता है बड़े बड़े साइंटिस्ट कोशिश कर रहे हैं आ, एक सिंगुलर थ्योरी के बारे में बात करने की कि इस दुनिया में सब कुछ चल रहा है वो एक सिंगल थ्योरी से एक्सप्लेन किया जा सके, दुनिया उस तरफ बढ़ रही है। मैं भी आपके लिए इस तरह की सोच, बिकॉज बच्चों मैं खुद as you are all are aware कि मैं न्यूरो साइंस से आ, मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ, and I am really very interested to understand how human brain works. और सीधी बात है बेटा, जिस चीज़ को हम मैटर कहते हैं, हम सब कुछ कहते हैं, वो तभी है जब उस पर हम ध्यान देते हैं। आज के वीडियो के लास्ट में मैंने ये सब कुछ बताया है। एक चीज़ आपसे कहूँगा, जिस चीज़ पे फोकस करोगे वो चीज़ बड़ी हो जाएगी। आपकी सोच एक लेंस की तरह है, जिस चीज़ पे फोकस करोगे वो बड़ी होती जाएगी। आप सक्सेस पे फोकस करोगे वो बड़ा होता चला जाएगा, सक्सेस बढ़ती जाएगी। आप टेंशन में फोकस करोगे, स्ट्रेस पे फोकस करोगे, आप उन बातों पे फोकस करोगे जो आपको डैमेज करती हैं, वो बड़ी होती चली जाएगी। समस्याओं पे फोकस करोगे, समस्याएं बढ़ेंगी। सॉल्यूशन पे फोकस करोगे, सॉल्यूशन बढ़ेगा। पांच बड़ी रिएक्शंस, पांच बड़ी नेम रिएक्शंस, उन पे बेस्ड पांच अच्छे तगड़े सवाल चुटकी में सॉल्व होते हैं, अगर सोच सिर्फ इतनी होती है कि all reactions are acid base.
ठीक है बच्चों, all the very best. I hope जो आज बताया पसंद आया, अच्छा लगा, लाइक करो, शेयर करो ताकि और बच्चों तक ये बात पहुंचे, उनका भी फायदा हो। मिलते हैं बच्चों, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, it's totally your choice. Thanks for supporting me, I will support you. मिलके चलते हैं, together will rock. All the best, good night, Sunday enjoy करो।